निदाहास ट्रॉफी के फाइनल मैच में भारत ने बांग्लादेश को हराकर सीरीज अपने नाम की। बांग्लादेश के तेज गेंदबाज रुबेल हुसैन इस मैच में टीम को मिली हार का जिम्मेदार खुद को मान रहे हैं। इस वजह से उन्हें नींद तक नहीं आ रही है। भारत ने बांग्लादेश को चार विकेट से हरा दिया था। इस मैच में रुबेल ने 19वां ओवर फेंका था, जिसमें भारत ने 22 रन जुटाए। रुबेल का मानना है कि उनके उसी ओवर ने टीम को मैच हरवा दिया। बांग्लादेश समाचार पत्र को दिए एक बयान में रुबेल ने कहा, मैं इस हार के बाद बेहद खराब महसूस कर रहा हूँ। मैंने नहीं सोचा था कि इस हार का कारण मैं बनूंगा। हम फाइनल में जीत के इतने करीब थे, लेकिन मेरी वजह से हम मैच हार गए। मैं प्रशंसकों से इस हार की माफी चाहता हूँ। इससे पहले बांग्लादेशी कप्तान शाकिब अल हसन ने नतीजे पर निराशा तो जताई, लेकिन साथ ही इस मुकाबले को शानदार भी बताया। शाकिब ने यह भी कहा कि वह हार के लिए पछताना नहीं चाहते और अगर इस मैच जैसी स्थिति दोबारा आती है तो वह एक बार फिर रुबेल हुसैन को 19वां ओवर देंगे। बांग्लादेशी कप्तान ने कहा कि इस मैच में कोई भी जीत सकता था, लेकिन जीत का श्रेय भारतीय टीम विशेषकर दिनेश कार्तिक को जाता है। उन्होंने संयम बनाए रखा है। तो दोस्तों, आपके मुताबिक अगर भविष्य में भारत और बांग्लादेश के बीच मैच हुआ तो कौन सी टीम मैच जीतेगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर दीजिएगा।